हेलो नमस्कार, मेरा नाम है ऋतव्रत। ये है ऑल न्यू 2024 tata safari का एडवेंचर वेरिएंट, एक वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट, सही में कहूँगा सेवन सीटर वाला वेरिएंट रहने वाला है। सबसे पहले ऑन रोड प्राइसिंग की बात करें तो ये जो है twenty three lakh seventy two eighty thousand approximately manual वाला Diesel के साथ ऑन रोड कॉस्ट करता है। तो क्या क्या फीचर है 2024 में, क्योंकि प्राइस थोड़ा इंक्रीज है ऑब्वियसली आपको पता ही होगा। स्पेशल thanks कहूँगा चंपक Tata Motors Bongaigaon को ये वीडियो में शूट करने देने के लिए। कोई भी टाटा कार के लिए booking, EMI, test drive, loan के लिए आज ही आप इन्हें कॉल कर सकते हो। स्क्रीन में और डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको जो नंबर दिख रहा होगा। अच्छा, स्टार्ट करेगा लुक से ना, मैं एक चीज कहूंगा, ये जो नया facelift वाला है ना वो हैरियर है, ये safari है। सबसे पहले तो आ, ये देखिए साइड से कितना मस्त, मतलब एक बल्कि कार एलिगेंट कैसे हो सकता है वो आपको यहाँ पे होना चाहिए, मतलब देखना चाहिए बेसिकली। मस्कुलर के साथ डिजाइन यहाँ पे दिया गया है। सबसे पहले तो कनेक्टिंग डीआरएल आपको पता ही होगा, और convertible DRL plus indicator unit है, और व्हाइट कलर में, मतलब सब लोग ना जब भी हैरियर safari की बात करते हैं डार्क एडिशन, डार्क एडिशन, मुझे पर्सनली ना मतलब इसका भी मैंने देखा और ये भी रोड में भी मैंने जब देखा, आज भी सामने देखा, बहुत अच्छा लग रहा है। ब्लैक व्हाइट के साथ कितना अच्छा कॉम्बिनेशन आप एक बार देखिए, मतलब white black white black obviously universal favourite सभी का होता ही है। यहाँ पे भी वही चीज़ है। एक बल्कि ग्रिल है यहाँ पे, अगर आप देखते हैं ना पियानो फिनिश है मतलब ग्रिल में, और यहाँ पे आपको पियानो ब्लैक देखने मिलता है, तो बहुत अच्छा सा है, रोबस्ट लुक दिया गया है। और यहाँ पे डुअल टोन के अंदर बम्पर है क्लैडिंग के साथ। ऑब्वियसली ग्राउंड क्लियरेंस बोलने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही बेहतरीन है, कहीं पे भी लेके जाओ इतना बल्कि कार होने के बाद। और प्रोजेक्टर, एलईडी प्रोजेक्टर सेटअप है यहाँ पे, safari का प्रॉपर बैजिंग है, और ये यूनिट बहुत अच्छा लग रहा है। अगर आप देखते हैं ना प्रॉपर सेटअप दिया गया है, और प्रोजेक्टर की वजह से लाइट का थ्रो बहुत अच्छा यहाँ पे निकल के आता है। आ, तो यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो कुछ ऐसा जो है लुक आपको देखने में मिल जाता है। उसी के साथ साइड में जैसे आप चले आओगे ना तो ऑल बॉडी क्लैडिंग सबसे पहले तो आप नोटिस करोगे, और एलॉय है ये भाई, हाँ डुअल टोन के अंदर है, जो लुक है बहुत अच्छा यहाँ पे निकल के आ रहा है, कोई यहाँ पे शौक नहीं है, ट्यूबलेस टायर ऑब्वियसली, और 18 इंचेस का ही व्हील है, और इसमें भी सेम सेक्शन दिया गया है 235 सेक्शन के साथ, तो छोटा टायर नहीं है। बाकी ऑब्वियसली डिस्क तो है ही, A B S C B D, brake assist, hill hold, hill descent control, और पार्किंग ब्रेक आपको पता ही है, ये प्लेन जैसा है तो अच्छा लगता ही है। अच्छा, ORVM की बात करें, फोल्डेबल है, 360 डिग्री कैमरा जो है इस वेरिएंट में आपको नहीं है, एडवेंचर प्लस में जाना होगा। बाकी ये जो है एलईडी डीआरएल है, ORVM ऑब्वियसली ब्लैक के साथ होता है, पियानो ब्लैक में, ये डुअल टोन वेरिएंट नहीं है बट स्टिल। और जो है इलेक्ट्रॉनिकली आप एडजस्ट कर सकते हैं, और बॉडी कलर के अंदर डोर हैंडल आपने स्पॉट करा। और एक चीज़ नोटिस करना, ये कितना अच्छा लग रहा है। और हाँ जी, रूफ रेल जो है प्रॉपर मेटल है ब्लैक कलर के साथ, और ये क्लैडिंग की वजह से ना और ज़्यादा अच्छा लग रहा है। स्पॉइलर आपको यहाँ पे देखने में मिलता है, हाई स्टॉप ब्रेक लाइट आप देख सकते हो, डिफॉगर वाइपर तो होता ही है। खैर ऐसा नहीं कि लोअर वेरिएंट मतलब टॉप नहीं है तो ये सब हटा दिया टाटा, नहीं, तो ये अच्छा लगा। बाकी यहाँ पे ये कनेक्टिंग लाइट नेक्स्ट लेवल लुक। पीछे से देखिए, मुझे ना सच में बताऊँ तो पहले जो safari का पीछे हुआ करता था उतना ज़्यादा पसंद नहीं था, बट अभी बहुत अच्छा लगता है। उसका मेन रीज़न जी हाँ ये है, तो ये एक चीज़ है। बाकी ये यूनिट भी बहुत अच्छा लगता है, रिफ्लेक्टर यूनिट बेसिकली बैकलाइट के साथ है। और ये देखिए छोटा छोटा चीज़ें, और नया यहाँ पे फ़ोन जो safari का है ये भी बहुत अच्छा है। और उसी के साथ पीछे जो कैमरा है वो यहाँ पे माउंट है, और स्पेयर टायर आपको जो है यहाँ पे दिया गया है। जी हाँ, पार्किंग सेंसर पीछे है, डुअल टोन के अंदर क्लैडिंग आपको देखने में मिल जाता है। यार इसका बूट इतना हैवी है, जी हाँ ये बोलता भी रहता है अगर आपका बूट खोला हुआ है तो। बाकी ऐसे तो बूट काफ़ी कम है स्पेस वाइज बात करें, ये देख सकते हैं आराम से आप फोल्ड कर दो, दोनों यहाँ पे एकदम फ्लैट फोल्ड हो जाता है। अभी तो मैंने किया नहीं है, देख ही लो आप। हाँ जी, तो यहाँ पे एक फोल्ड करके एक में बैठ के भी आप जा सकते हो, और दो फोल्ड कर दिया तो तो खैर स्पेस ही स्पेस। बाकी इसको सेट कर देते हैं। ड्राइवर सीट को ना मेरे अकॉर्डिंग मैंने एडजस्ट करा है, मेरा हाइट फाइव एट है। पीछे सबसे पहले तो ये जो कलर टोन है ये मुझे बड़ा पसंद आता है। आ, बाकी यहाँ पे कप होल्डर के साथ आर्मरेस्ट दिया जाता है, और सिक्सटी फोर्टी का बेसिकली स्प्लिट है सेवन सीटर में अगर आप देखते हैं। बाकी यहाँ पे कर्टेंस जो है वो आपको इस वेरिएंट में भी है, और इसका जो लेदर का ये कलर है ना ये मुझे बहुत पसंद है। हैरियर में वैसे ये ब्लैक आता है, बाकी ये क्रोम है। बाकी यहाँ पे फ़ोन रख सकते हो, यहाँ पे आपको बॉटलर है, स्पेस है, और यहाँ पे आपके पास स्पीकर ग्रिल है, ट्विटर ग्रिल है। अंदर आने के बाद जो व्यू है वो कुछ ऐसा है, काफ़ी एरी व्यू आपको रहने वाला है, ये आप देख लो। लाइट जो है वो आपको एलईडी यूनिट ही है। आ, मुझे ना यहाँ पे बैठ के काफ़ी एरी लग रहा है, उसका मेन रीज़न है सीट का ये कलर और प्रीमियम फीलिंग है। आ, बाकी सामने देखते हैं ना तो बेज कलर है, ये सब मैटर करता है। और यहाँ पे काफ़ी अच्छा सा आपके पास हेडरूम है, लेग रूम आप देख लो मेरे पास काफ़ी अच्छा है, और ऑब्वियसली आगे पीछे तो होता ही है। और पॉकेट्स है, और यहाँ पे देखते हैं एक फर्स्ट चार्जिंग यूएसबी है और एक फर्स्ट चार्जिंग टाइप सी है। यहाँ पे आप जो है आराम से चीज़ें फ़ोन वोन सारा चीज़ें रख सकते हो। बट सेंटर में ये जो हम्प है ना ये थोड़ा सा एक उठा हुआ है, अगर आप देखते हैं तो सेंटर में जो बैठेगा उनको थोड़ा सा पैर ऐसे साइड में रखना होगा, वो बेसिक है। और यहाँ पे मैं जो है पैर ऐसे घुसा सकता हूँ। अदरवाइज अगर हेडरूम देखते हैं तो बहुत अच्छा हेडरूम है। ऑब्वियसली जैसे बोला मेरा हाइट फाइव एट है। सबसे पहले ना इसको ये देखिए फोल्ड करना कितना आसान है, एकदम से हो ही गया। बाकी देखिए यहाँ पे मैं कहूँगा ठीक स्पेस है, अगर आप शॉर्ट जर्नी में कोई भी बैठना चाहते हैं बैठ सकते हैं। अदरवाइज मैं कहूँगा बच्चों के लिए परफेक्ट सीट है। स्पेस 700 से ज़्यादा मुझे लगा। आ, उसी के साथ यहाँ पे कप होल्डर, प्रॉपर बॉटल होल्डर भी कह सकते हो, और पीछे भी फर्स्ट चार्जिंग सॉकेट्स है। आ, तो ये एक सही चीज़ रहने वाला है। यहाँ पे आप रिक्वेस्ट सेंसर देख सकते हो, तो चाबी निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है। अंदर जैसे ही देखते हैं ना कलर टोन देखिए, वैसे मैं बता दूँ छः एयरबैग दिया गया है और सेफ कार है, फाइव स्टार मिला है, कोई दिक्कत नहीं सेफ्टी को लेके, सेफेस्ट कार आप कह लो, क्या ही दिक्कत है। यहाँ पे ये लेदर काफ़ी अच्छा है, बट ये देखिए थोड़ा सा ना ये हिलता है, तो इसका जो ये मटेरियल ना मुझे उतना अच्छा लगा नहीं। बाकी ये ठीक है, थोड़ा सा हार्ड प्लास्टिक का फील होगा आपको, टेक्सचर है, बट इसमें मुझे कोई कंप्लेन नहीं है। आ, उसी के साथ यहाँ पे जो लेदर है वो भी मुझे अच्छा लगा। बाकी सारा पावर विंडो का कंट्रोल है, नीचे प्रॉपर स्पेस है, बॉटल होल्डर, उसके बाद कप होल्डर भी कह सकते हो आप इसे, और चीज़ें रख सकते हो, स्पीकर ग्रिल। और ट्विटर जो है वो यहाँ पे है। एनिमेशन एक बार आप यहाँ पे नोटिस करो, कितना अमेजिंग कलरफुल सा यहाँ पे है, बहुत प्यारा है। और ये तो खैर नेक्स्ट लेवल चीज़ है ही, डिस्प्ले ना बहुत ही प्यारा है। उसी के साथ यहाँ पे आपको जी हाँ इलेक्ट्रॉनिकली आप इन्हें फोल्ड अनफोल्ड कर सकते हैं।
Fuel level is low. Please check.
ऑब्वियसली वन टच ऑफ आपको यहाँ पे जो है देखने में मिलने वाला है, कोई दिक्कत नहीं है। उसी के साथ वन टच डाउन भी ये रहने वाला है। यूवी का ग्लास है, हाइट आप यहाँ पे अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं और आगे पीछे होता है। डेड पेडल आपको देखने में मिल जाता है, एम्बिएंट लाइट यहाँ पे देख सकते हैं, लेदर का ये काम देखिए। और ये जो वुडन है ना, थोड़ा सा मैं एक बार बता देता हूँ कितना अमेजिंग क्वालिटी है, वो आप एक बार यहाँ पे नोटिस कर सकते हैं। सबसे पहले ये व्यू देखिए, प्रॉपर आई हाइट में फोन है, विजिबिलिटी क्या नेक्स्ट लेवल है, ग्लास एरिया वाइडर है, बोनट यहाँ पे बहुत अच्छे से दिख रहा है, तो ये एक प्लस है। कॉन्फिडेंस वैसे ही अच्छा आपको होने वाला है। आ, इसी के साथ अगर आपको ये मटेरियल का बताऊँ ना, ये ना सॉफ्टर मटेरियल है, ये देखिए, तो ये मुझे बहुत पसंद आता है, ये चीज़ डेफिनेटली कहूँगा। इसी के साथ सबसे पहले जी हाँ, आप स्टीयरिंग जो है वो एडजस्ट कर सकते हैं ऊपर नीचे बेसिकली। बाकी ये यार कितना मस्त लगता है सही में बताऊँ तो। आ, इसी के साथ यहाँ पे आपके पास आ, जो आपका सारा ऑडियो रिलेटेड कंट्रोल्स है वो रहने वाला है, आराम से आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होने वाला। और यहाँ पे बेसिकली आपका जो एम आई डी है, यहाँ पे आपको नेविगेशन भी शो करता है सेटिंग करने के बाद, और जो भी है सारा यहाँ पे आप देख सकते हो, टी पी एम एस और वो सब चीज़ें भी आपको शो करते रहते हैं। मैप भी आप यहाँ पे सेट करने के बाद आराम से यूज़ कर सकते हैं। तो और इसका बटन क्वालिटी भी ना बहुत अच्छा है। लाइट्स का सारा कंट्रोल राइट साइड में है और लेफ्ट में आपका वाइपर कंट्रोल है। अच्छा, इस वेरिएंट में ना ऑटोमेटिक हेडलाइट जैसे आप देख सकते हो वो नहीं है, तो ये मैं एक बार आपको बता दिया। बाकी स्टार्ट स्टॉप बटन है, एसी का इनका क्वालिटीज बहुत अच्छा है। और यहाँ पे छोटा सा एक क्रोम का लाइनिंग भी है, बड़ा साइज का आपको जो है स्क्रीन देखने में मिल जाता है और ऑप्शंस तो है ही। और एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले ना दोनों चीज़ ही यहाँ पे जो है वायरलेस सपोर्ट करता है, तो वायर लगाने की झंझट गया। यहाँ से आप सारा जो लाइट्स का ये जो कंट्रोल्स है ना, ये एम्बिएंट लाइट का, ये सब आराम से कर सकते हैं। उसी के साथ और भी चीज़ें हैं वो भी बताऊंगा वैसे मैं। और एसी का भी जो कंट्रोल है ना वो भी आप यही से कर सकते हो। ये देखिए, यहाँ से आप फैन बढ़ाओ, फैन कम करो, ये मैक्स कर सकते हो, अंदर बाहर सब चीज़ें बेसिकली। बाकी यहाँ से तो ये कंट्रोल है ही। यहाँ पे आप नोटिस करो बिल्कुल सीमलेस आपको चीज़ें हैं। और यहाँ से आप बूट भी खोल सकते हो, सेंट्रल लॉकिंग आपको देखने में मिल जाता है। वायरलेस आपको चार्जिंग जो है ना वो आपको इस वेरिएंट में नहीं है। अच्छा, यहाँ पे ये देखिए,
Economy drive mode activated.
जैसे मैं स्पोर्ट मोड लगा रहा हूँ
Sport drive mode activated.
तो यहाँ पे ये लाइट भी चेंज होता है। और यहाँ पे अगर मैं मोड चेंज करूँ तो ये चीज़ यहाँ पे आपको ना ऐसे शो करता रहता है।
Wet mode is activated.
Rough road mode is activated.
तो ये बहुत सही लगा, मतलब ये ओवरऑल जो एक सेटिंग आप कह लो। बाकी camera first gear, second, third, बहुत स्मूथ गियर है, ऐसे अटकता भी नहीं है। रिवर्स जैसे मैंने एकदम से लगाया तो ये कुछ कैमरा है इस वेरिएंट में, जैसे मैं आपको बोला 360 डिग्री नहीं है, बट क्वालिटी इसमें थोड़ा सा है, थोड़ा सा आप कह सकते हो लो। बाकी ये आपका हैंड ब्रेक, इसको उतार दो तो ये उतर गया। अच्छा, यहाँ पे अगर आप देखते हैं ना, दो कप होल्डर है और ये ना ऐसे एडजस्टेबल रबर इस वाला है, तो वो भी एक चीज़ है। बाकी यहाँ पे भी आपके पास चार्जिंग सॉकेट्स है, twelve volt power socket, first charging वो। यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो मिरर के साथ लाइट आपको जो है दिया गया है। बाकी यहाँ पे मिरर जो है कंपनी ऑफर नहीं कर रहा, बट यहाँ पे जो है एलईडी लाइट्स है, जो कि मुझे बहुत ही बेहतरीन लगा। सीट्स की बात करें, बहुत कंफर्टेबल सीट्स है, साइड्स है ना पकड़ के रखता है, बिल्कुल कैप्टन सीट में आपको जैसे फील आना चाहिए वही है। तो लॉन्ग जर्नी से अगर आप करना चाहते हो ना तो वो आपको एक बहुत ही ह्यूज प्लस देगा। इसी के साथ एक चीज़ कहूँगा, अगर आप इंजन और परफॉर्मेंस की बात करें, ऑब्वियसली 2 लीटर टर्बो Diesel है, इनिशियल पिकअप बहुत अमेजिंग, 350 न्यूटन मीटर का टॉर्क जो है ना वो आपको टिल 120 130 तक फील होने वाला है। जो चीज़ है वो है, तो वो कहूँगा ट्यूनिंग बहुत अच्छा है, ना कोई वाइब्रेशन है ना कोई नॉइज़ है, बिल्कुल नहीं। रिफाइनमेंट नेक्स्ट लेवल। मैं चाहूँगा एक इसका full drive review, long drive review बताऊँ डेफिनेटली। अच्छा, माइलेज की बात करें, अब देखिए हैरियर और safari का वैसे मैं बताऊँ सेम ही है, जो लोगों के पास है वो लोग बताते हैं मुझे कि ओवरऑल मतलब शहर और हाईवे को मिला के आप जो 15-16 निकाल सकते हो, और अच्छे से चला लोगे तो डेफिनेटली 18 प्लस आप निकाल सकते हो। एक बहुत अच्छा फैमिली कार हो सकता है, ऊपर से टाटा है, सेफ है, आजकल रीसेल भी है, डेफिनेटली आपको ट्राई करना चाहिए। कोई भी कंफ्यूजन आप हमें कमेंट में या फिर Insta पे डीएम कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय बाय, thank you so much.